हम अभी इस वक्त राजनिवास में LG हाउस में बैठे हैं मैं हूँ मेरे साथ गुपाल राई जी मनेश सोधिया जी और सत्म दर्जेन जी तीन मंत्रिगन हैं हम लोग कल शाम को साड़े पांच बजे LG हाउस आय थे LG साब से हम लोग मिले थे मोटे मोटे तौर पे हमारी दो मांगे हैं तीन मांगे हैं एक तो ये की पिछले चार महिने से दिली के आये सफसरों ने खड़ताल करकिये आंशिक खड़ताल है वो लोग किसी मीटिंग में सरकारी मीटिंग में नहीं आते किसी मंत्री के फोन का जवाब नहीं देते, फोन नहीं उठाते, मेसेज का जवाब नहीं देते बस जो बहुत ज़रूरी फाइले हैं, वो निप्टा देते हैं बाकि कोई स्कूल, कॉलेज, अस्पताल, कोई दूसरे और कोई काम नहीं कर रहे है इसकी वज़े से दिल्ली के लोगों का काम बहुत ज़्यादा रभावित हो रहा है अभी गर्मी के छुटियों के दुरान सारे स्कूलों में वाइट वाश होनी थी, वो काम रुका हुआ है प्राइवेट स्कूलों को EWS का पैसा जाना था, वो रुका हुआ है Signature Bridge में आखरी installment का पैसा जाना था, वो रुका हुआ है मुहल्ला क्लिनिक रुक गए है Unauthorized कॉलों में सडक नालियां बनने का काम रुक गया है बहुत सारे काम प्रभावित हो गया है, बहुत सारे काम प्रभावित हो गया तो हमने LG साब को कई बार लिखा अभी तक हमने कई बार मैं मिला पिछले दो-तीन महिने में कि इसको स्ट्राइक को खतम करवाओ मैं आपको थोड़ा बताना चाहता हूँ 23 फरवरी को हमारी पूरी केबिनेट LG साब से मिली ये LG साब इस स्ट्राइक को खतम कराओ उन्होंने का मुझे एक हफते का टाइम तो मैं खतम कराता हूँ उन्होंने कुछ ने किया फिर 26 फरवरी को मनीज से सोधिया जी ने चिठ्थे लिखे 28 फरवरी को फिर मैं परसनली मिला LG साब से मैंने पूछा जी आपने एक हफते का टाइम मांगा तक क्या हुआ अगले दिन एक मार्च को मैंने फिर एक और चिठ्थे लिखे फिर 16 माई को मैं फिर LG साब से मिला मैंने का अब तो एक दो महीने पीच में बीट गए अब क्या हुआ उन्होंने का एक और हफता दो मैं आप कुछ करता हूँ हमने का जी इस तरह से काम नहीं चलेगा और आपको रिटन डिरेक्शन जारी करने पड़ेंगे आदेश देने पड़ेंगे अफसरों को कि भी हरतान इल्लीगल है वो काम पे लोटो तो उन्होंने रिटन आदेश देने से मना कर दिया अब कहते हैं मैं समझाओंगा हमने का ठी हमें धंकियां मिल रही है अचान धंकियां देंगे कहा जा रहा है कि खबरदार जो तुम स्ट्राइक तुम लोगोंने खतम की उन्होंने का जी इस आब ब्रॉट को बीटाया हूँ ऐस ऐसका ने यह गलत है मैं इक हफ़ता दू मैं बात करना फिर एक हफ़ता दिया फिर का जी अब तो स्ट्राइक खतम करवा के जाएंगे हम लोग यहां से तब से हम लोग बैठेंगे दूसरा मुद्धा है कि जो डोर स्टेफ डिलिवरी ओफ राशन है हम सब जानते हैं कि राशन के दुकाने खुलती नहीं है राशन वाला बत्तमीजी करता है ज्यादा पैसे ले लावट करता है तो हमने सोच है यह राशन के दुकाने बंद कर दी जाए अब हर आदमी के घर उसका जितना राशन बनता है वो बोरी में पैक करके उसके घर को भिजवा दिया जाए इससे उसको राशन मिल जाएगा और इसमें सारे भी चोलिये खतम पड़ इच्छी स्कीम जो भी सुनता है कहता है यह तो बिल्कुल क्रांटी कारी स्कीम है इसको एल जी साब मना कर रहा है और कल जब हम शान को मिले उन्होंने बिल्कुल मना कर दिया बोले इसकी तो मैं इजाज़त ही नहीं केंदर सरकार से आपको परमिशन लें हमें बदाए इसका क्या मतलब है क तो हमने का कि एक आनून में लिखा ही नहीं हुआ कि केंदर सरकार की परमिशन की जरूर है। आप इसमें हमें वो दीजिए। लेकिन एलजी साब नहीं माने। तो हम यहां बैठे हैं, अपने लिए नहीं बैठे। आप लोगों के लिए बैठे हैं, दिल्ली के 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 लोगों के लिए बैठे ह झाल झाल